नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल गजब ग्यानी में वीडियो को अंद तक देखें और सब्सक्राइब करना ना भूलें अब आपको हैरानी होगी कि चश्मे उतर गए सिर्फ ये लार लगाएं आप भी करके देख लीजे जिनको भी चश्मे बस अंतर इतना है कि बच्चों को जल्दी उतरे आपको थोड़ा देर में उतरेंगे लेकिन उतर जाएंगे उम्र जादा बढ़ेगी तो थोड़ा दिन करना पड़ेगा कम उम्र में बहुत जल्दी उतर जाएंगे लेकिन अपकी बार अगर ये बीमारी आए तो आप ये करना सुबह सुबह उठते ही मूं की लार लगाना 24 गंटे के बाद आपको पता ही नहीं चलेगा बीमारी कांगे 24 गंटे में ठीक होते हैं अगर बच्चों में बच्पन से आँखों के ऐसे कोई रोग है जैसे मेरे पास एक छोटा बच्चा है आठ साल का है उसका मैं ट्रीट्मेंट कर रहा हूँ उसकी आँख है टेड़ी है वो देखता कहीं है और दिखता कहीं है उसको ऐसा है अब उसके माता पिता गरीब है और वो ऑपरेशन का खर्चा नहीं उठा सकते उस बच्चे पर मैं यही एक्सपरिमेंट कर रहा हूँ लगबग मुझे चार साड़े चार महीना हो गया है और उसका टेड़ापन जिसको हम लोग हिंदी में केते बहेंगापन उसका भेंगापन लगातार कम हो रहा है और आखों की पुतलियां बिल्कुल बीच में सेट हो रहे तब मुझे थोड़ी जिग्यासा हुई और मैंने एक बहुत बड़े वेग्यानिक को पूछा दिल्ली में कि यह लार में क्या है अशुली इसका active ingredient क्या है तो उन्होंने का भाया जितने एक्टिव इंग्रेडियंट मिट्टी में है वो सब लार में है तो बैने आपको वगता है मिट्टी में अठारे active ingredients है लार में वो सब के सब हैं इसलिए लार शरीर के लिए बहुत ही कीमती है बेश कीमती है इसको कभी नष्ट नहीं करना इसकी मदद से आप बहुत सारे रोग ठीक करते और दो चार बातें वता दू क्या-क्या रोग और ठीक कर सकते आपके शरीर में कोई दाग हो गया, धब्बा हो गया जैसे जल गए, जलने का दाग होता है न, उस पर नियमित रूप से सवेरे की लार की थोड़ी थोड़ी मालिश करते रही है, 6-8 महीने में धगगा धबबा बिलकुल साफ हो जाए, जले हुए का धबबा, शरीर में और कोई ऐसा अंग में सफेद दाग दिख रहा है, या काला दाग हो गया, या फलाना हो गया, या डिमाका हो गया, एकजीमा हो गया मानलो, खराब बीमारी की बात करूँ, एकजीमा हो गया, एकजीमा पर रोज सुबह की लार लगाईए, मालिश करते रही है, 6-8 महीने के बाद देखेगा साफ, और एकजीमा से भी ज्यादा खराब बीमारी है, सोराइसिस, वो भी ठीक होती है, इस इलाज, बस इतना है कि साल भर करना पड़े, मुफत का इलाज है, फोकट का इलाज, बागवट्ट जी ने जितने भी इलाज बताये हैं, सब फोकट के और मुफत के, बाहर जाने की जरूरत ही नहीं है, तो आप इसकिन डिसीज में इसका एक्सपरिमेंट करिए, आखों की बीमारियों में इसका एक्सपरिमेंट करिए, घाओ हो जाएं कहीं शरीर में उस पर एक्सपरिमेंट करिए, फोड़े फिंसियों पर इसका एक्सपरिमेंट करिए, मैंने ये चारों एक्सपरिमेंट कियें बहुत अच्छे रिजल्ट है आप भी करिए रिजल्ट आपको भी मिलेंगे बस इतना ही है कि आप दूसरों को भी बताते जाएए तो आपने अपना दुख तो कम कर लिया आप दूसरों का भी कम कराईए ना तब ही मोक्ष जाएंगे आखों की बीमारी है हमारे घरों में जैसे चश्मा चड़ गया है दिखाई कम देता है आख में मोतिया बिंदा गया है चैटरेक्ट हो गया है मायोपिया है प्रेटिनल डिटेच्मेंट है ये सब बीमारियों की बहुत अच्छी दवा अपने पास है देशी गाय का मूत्र हो एक-एक मूंद उसको आख में डालेगा सुबह डालो तो बहुत अच्छा है नहीं तो शाम को सोते सब देशी गाय का मूत्र जैसे ही आख डालेंगे आपकी आखों से चश्मा उतर जाएगा देशी गाय का मूत्र डालेंगे मोतिया बिंद अपने आप गल जाएगा बिना ओपरेशन देशी गाय का मूत्र डालेंगे रेटीना आपका युक्तम दुरुस्त हो जाएगा रेटीना में कोई भी तकलीफ हो वो मूत्र से चीख हो जाएगा जिनको आखों में ज़्यादा पानी आता है बार बार उनका पानी आना बन दोगा जिनको आखों में खारिश होती रहती है वो खारिश ठीक होगी जिनकी आखें लाल रहती है अक्सर वो आखों का लाल लाला मी ठीक कर देगा आखों की बीस से ज़्यादा बीमारिया गाई के मूत्र से ठीक हो जड़ते मैंने गो मूत्र पर लगवग बीस साल के सर्च किया इतना अधुत है ये कि इसका वर्णन करो घंटों घंटों लगते हैं गाई के मूत्र का उपियोग आप करिया तो दोस्तों आपको कैसा लगा ये वीडियो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकेन को भी प्रेस कर दें धन्यवाद नमस्कार जैहिंद जैभाद